हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है अभिषेक कुमार और आज की इस वीडियो में बेसिकली हम वेस्टर्न घाट माउंटेन का क्रमवार तरीके से हम अध्ययन करने वाले हैं। प्रीवियस क्लासेस में कच्छ और काठियावाड़ मैदान को समझने के पश्चात यहां पर अब हम केरल, कर्नाटका और गोवा, साथ में महाराष्ट्र के तटीय मैदानों के बारे में डिस्कशन करेंगे। याद रखें कि मैं नीचे से स्टार्ट करूंगा, अर्थात केरला वाले पार्ट से, जहां पर सबसे ज्यादा कंटेंट और उस क्षेत्र से सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाने की संभावना रहती है। यहां पर हमारा जो टॉपिक चल रहा है, शायद आपको पता हो यदि आपने प्रीवियस वीडियो देख रखे हैं तो, ये coastal plains of india हमारा टॉपिक है, जिसको मैं UPSC CSE mains point of view से कवर अप कराने का प्रयास कर रहा हूं। परंतु ऐसा नहीं है कि इसको अदर एग्जाम्स वाले नहीं देख सकते। यदि अदर एग्जाम वाले भी इन वीडियोस को वॉच करते हैं और इनके नोट्स बनाते हैं तो मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि UPSC ही नहीं, अदर स्टेट पीसीएस में भी ये सुपर वर्क करेंगे और आपके कंटेंट को इनहेंस करेंगे। क्लियर? तो अदर एग्जाम और साथ में UPSC बेसिकली बेस्ड है UPSC CSE पर। अब आगे आते हैं, यहां पर StudyIQ के P2I batches launch हो चुके हैं, जिनकी लास्ट डेट आज है, अर्थात 15 जून 2024 ये लास्ट डेट है। यहां पर हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए जो बैच स्टार्ट हुआ है वह ज्योग्राफी से हुआ है और यहां पर आपको ज्योग्राफी मैं पढ़ाऊंगा। ये बैचेस वैसे तो सत्तर हजार रुपये में प्रोवाइड कराए जाते हैं, परंतु यदि आप AKB live code का यूज करते हैं तो आपको मेरी मेंटोरशिप और साथ में यहां पर आपको मुझसे कनेक्ट होने का मौका और साथ में सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे का ये पूरा का पूरा कोर्स पड़ेगा, जिसमें मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा, मेरी मेंटोरशिप आपको देखने के लिए मिलेगी और साथ में ऑल डाउट क्लियरिंग सेशन भी आपको यहां पर प्रोवाइड कराया जाएगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं बिना किसी देरी के आज का टॉपिक, जिसका नाम है वेस्टर्न कोस्टल प्लेन में हम समझने जा रहे हैं महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला के तटीय मैदान और हम प्रारंभ करेंगे बेसिकली केरला के तटीय मैदानों से। अब याद रखें कि जो केरला के तटीय मैदान हैं इन्हें क्या कॉल किया जाता है, तो मालाबार तट। अब मैंने आपको एक बात बताई थी कि यदि आप देखेंगे पूरे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन में और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन में, तो ये जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है अर्थात ये जो पश्चिमी तटीय मैदान है, ये वास्तविकता में जलमग्न तट का उदाहरण है। और जब आप पाते हैं इस वाले एरिया को अर्थात ईस्टर्न कोस्टल प्लेन को, पूर्वी तटीय मैदान को, तो ये कैसा है, ये एक प्रकार के निर्गमन तट का उदाहरण है। अर्थात इसका निर्माण जब हुआ तो यह जलखंड से बाहर आ गया है ना, इसका जो मग्न तट था यह बाहर आ गया है। क्यों आ गया है? क्योंकि नदियों ने यहां पर अवसादों का जमाव किया है। अब सेम इसी प्रकार याद रखें कि ये जो मालाबार तट है, यह मालाबार तट जलमग्न तट का उदाहरण नहीं है, बल्कि पूरा का पूरा पश्चिम तटीय मैदान हमें जलमग्न तट का उदाहरण देखने के लिए मिलता है। तो पहली थिंग तो इसमें यह है कि यह जलमग्न तट का उदाहरण नहीं है। अब क्यों नहीं है? क्योंकि निजमनकारी बल जब यहां पर लगना प्रारंभ हुआ तो यहां पर आते आते यह निजमनकारी बल लगभग समाप्त हो गया। दैट इज वाई कि इस क्षेत्र में यह क्षेत्र टूटकर जलमग्न नहीं हो पाया। अब आप ध्यान से यदि देखेंगे तो मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में कि पूरे पश्चिमी तटीय मैदान में सर्वाधिक चौड़ा तटीय मैदान आपको एक्चुअल में देखने के लिए मिलता है कौन सा, गुजरात वाला एरिया। परंतु जब आप इसको देखेंगे तो याद रखें कि यह गुजरात के पश्चात सेकंड सबसे चौड़ा, अर्थात चौड़ाई के हिसाब से यदि हम देखें तो सेकंड सबसे चौड़ा भूभाग है या फिर सबसे चौड़ा तटीय मैदान है। ये एक बात। इसी के पश्चात याद रखिएगा सबसे चौड़ा तटीय मैदान। एज इट इज आपको ये शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में बनाते जाना है और यदि आप सेंटेंस फॉर्म करना चाहें तो सेंटेंस फॉर्म करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। इज दैट क्लियर? तो जैसा मैं लिख रहा हूं बस उसमें का की के, है ना, ये जो छोटे मोटे वोकैब्स होते हैं आप उनको ऐड करते जाएं। आप इनको सुपर्ब तरीके से बना भी सकते हैं और अन्यथा जैसा मैं लिख रहा हूं इसको आप शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में भी ले सकते हैं। अब इसके बाद यदि हम बात करें तो याद रखें कि इस केरल के तटीय मैदान की अर्थात इस मालाबार तट की सबसे प्रमुख विशेषता है यहां पर पाई जाने वाली खारे पानी की झीलें। अब आप दो मिनट रुकिएगा, मैं यहां पर एक मैप के थ्रू भी आपको समझाने का प्रयास करूंगा। यहां पर खारे पानी की झीलें पाई जाती हैं जिनको केरल में कॉल किया जाता है कयाल। यहां पर कॉल किया जाता है कयाल। और साथ में यहां दो महत्वपूर्ण कयाल आपको देखने के लिए मिलेंगी, जिसमें सबसे पहली कयाल आती है हमारी अष्टामुदी कयाल, ये सबसे प्रमुख है, इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और सेकंड आती है हमारी वेम्बानाड कयाल। वेम्बानाड कयाल, जब आप वेम्बानाड कयाल के मध्य में देखते हैं, है ना, आप एटलस ओपन करके बैठिएगा। यहां पर ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट एटलस यदि आपके पास है तो याद रखिएगा कि 24 और 25 पेज नंबर पर आपको इसकी मार्किंग देखने के लिए मिलेगी। और तटीय मैदानों की बात कर रहा हूं, दैट इज वाई कि आपको कहां पर मिलता है, कोस्टल एरिया में, अर्थात समुद्र के नजदीक ये पूरी मार्किंग देखने के लिए मिलती है आपको। यहां इंपॉर्टेंट प्लेसेस की हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे। तो याद रखें यहां पर ये दो कयाल हैं, जिनमें से अब इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंस है तो वो हम मैपिंग के थ्रू समझेंगे। सेकंड बात कि यहीं पर आपको एक क्षेत्र भी देखने के लिए मिलेगा जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली कुट्टनाड। क्या कहा जाता है इसे? इसे कॉल किया जाता है कुट्टनाड। और ये कुट्टनाड अपने धान के उत्पादन के लिए जाना जाता है। अब याद रखिएगा कि यूएन की एक साइट है globally important agricultural heritage system, है ना, ये एक साइट है और इस साइट का पार्ट बनाया गया है किसे, कुड्डनाट, जो कि धान के उत्पादन के लिए जाना जाता है। भाई इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है, तो यहां पर ये जो globally important agriculture heritage site है या फिर हेरिटेज सिस्टम है, यहां पर विश्व में यदि कोई भी ऐसा भाग है या फिर कोई भी ऐसी कृषि पद्धति है जो कि सामान्य से अलग है, तो उसको इसका पार्ट बनाया जाता है, globally important agriculture heritage system का पार्ट बनाया जाता है, जो कि यूएन के अंतर्गत आती है। अब इसमें होता क्या है, ताकि पूरे विश्व को उसका लाभ मिल सके। यहां पर यदि आप पाएंगे तो जलवायु परिवर्तन, वैश्विक तापन के कारण जो पीने योग्य पानी है या फिर जो शुद्ध जल है उसकी लगातार कमी हो रही है। यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज बढ़ रहा है, यहां पर वनस्पतियां कम होती जा रही हैं, बायोडाइवर्सिटी कम होती जा रही है। इन सभी इंपॉर्टेंस को देखते हुए समय समय पर यूएन और तमाम देश प्रयास करते रहते हैं, परंतु ये प्रयास सफल कैसे हो, यानी कि यदि मान लीजिए किसी देश ने कोई ऐसी टेक्नोलॉजी खोजी या फिर कोई ऐसी पद्धति खोजी जिसमें आप खारे पानी से भी कृषि कर सकते हैं, जिसमें आप ठंडे प्रदेशों में भी कृषि कर सकते हैं, है ना, ऐसी कृषि जो कि आपको उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में देखने के लिए मिलती है, तो भाई स्पेसिफिक उसी एरिया तक ना रहे, आप पेटेंट ले लीजिए, परंतु यहां पर पूरे विश्व का भला हो सके। दैट इज वाई कि यूएन उसको इस साइड में शामिल करता है, इस सिस्टम का पार्ट बनाता है, ताकि पूरे विश्व को उसका लाभ प्राप्त हो सके। तो बेसिकली ये कुड्डनाट क्या है, तो इसमें धान का उत्पादन किया जाता है। और धान का उत्पादन महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि यहां पर समुद्र तल से नीचे जाकर, समुद्र तल से नीचे जाकर कृषि की जाती है। अर्थात इसका अर्थ ये हुआ समुद्र के अंदर नहीं जा रहे हैं कि समुद्र की तलहटी में चले जाएं और वहां पर कृषि कर लें। वास्तविकता यह है नीचे कृषि है ना, वास्तविकता यह है कि यहां पर खारे पानी से धान का उत्पादन किया जाता है, खारे पानी से यहां पर धान का उत्पादन किया जाता है। दैट इज वाई ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती जाती है या फिर इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब याद रखिएगा कि जब बात आई है globally important agriculture heritage site की, तो आपको यह भी बात याद रखनी है कि भारत के ऐसे कितने क्षेत्र हैं या फिर ऐसे कितने एरिया हैं जिसको इस globally important agriculture heritage system का पार्ट बनाया गया है। तो यहां पर तीन क्षेत्र आते हैं, एक है उड़ीसा का, है ना, एक है उड़ीसा का जिसे कॉल किया जाता है कोरापुट, और एक है जम्मू कश्मीर का जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली पामपोरे, और एक आता है केरला का जिसे कॉल किया जाता है कुड्डनाड। अब याद रखें कि इसमें उत्पादन किसका किया जाता है, तो जम्मू कश्मीर में आपने कश्मीर घाटी नाम सुना है, यानी कि हिमालय वाले चैप्टर में कश्मीर घाटी के बारे में डिस्कशन हुआ था। तो ये जो कश्मीर घाटी वाला एरिया है यहां पर बेसिकली केसर के उत्पादन के लिए यह क्षेत्र जाना जाता है। इसी प्रकार यदि आप उड़ीसा में आते हैं तो उड़ीसा वाला क्षेत्र भी धान उत्पादन के लिए जाना जाता है, महानदी का डेल्टाई क्षेत्र। और यहां पर जो कुड्डनाड है यह भी मुख्य रूप से धान के उत्पादन के लिए जाना जाता है। एक शब्द याद रखिएगा, मुख्य रूप से। यहां पर मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि केवल और केवल धान का ही उत्पादन होगा, यहां मुख्य रूप से धान का उत्पादन होगा। इज दैट क्लियर? तो यहां पर अब मैं हेडिंग डाल देता हूं कि मैं बात किस साइड की कर रहा था, तो globally important agriculture heritage system, इसे चलाता है फाओ, अर्थात food and agriculture organisation, food and agriculture organisation इसके इसको चलाता है।
इसी को कॉल किया जाता है फाओ ना, एफ ए ओ, फाओ। अब इसमें आते क्या क्या है तो मैंने अभी बता दिया है आपको, ठीक है, I think आपको याद होगा कि उड़ीसा का कोरापुट, ठीक है, उड़ीसा में एक कृषि पद्धति है कोरापुट, ये इसके अंतर्गत आती है और इसमें मेनली किया जाता है धान का उत्पादन। क्लियर। यहां पर नदी कौन सी है तो मेनली आती है यहां पर महानदी का डेल्टाई क्षेत्र। नेक्स्ट आता है पाम्पोरे, यह आता है तमिलनाडु वाले, सॉरी यह आता है बेसिकली जम्मू कश्मीर वाले एरिया में, जे एंड के, और इसमें किया जाता है केसर का उत्पादन। लास्ट थिंग कि यहां पर थर्ड आता है कोरापुट, और इसमें मैंने आपको बताया है कि यहां समुद्र तल से नीचे जाकर, समुद्र तल से नीचे जाकर धान का उत्पादन किया जाता है, अर्थात खारे पानी की सिंचाई के द्वारा खारे पानी का उपयोग करके यहां पर धान का उत्पादन आपको देखने के लिए मिलेगा। अब देखिएगा कि अभी हमने तटीय मैदान स्टार्ट ही किया था और साथ में हमने इतने सारे डायमेंशन उससे निकाले। अब जो आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन करेगा ना, वो इसी प्रकार से करते हैं। आपको लगता है कि क्वेश्चन कहां से आ गया, यहां पर एग्रीकल्चर का, यहां पर आपको एनवायरनमेंट का टच देखने के लिए मिल सकता है। और जब आप ऐसी डायमेंसिव स्टडी करते हैं तो एक ही सब्जेक्ट के साथ आपके ओवरलैप करते हुए अन्य सब्जेक्ट भी अपने आप प्रिपेयर होते जाते हैं। तो अपने माइंड को हमेशा डाइवर्स रखना है। यहां पर मैंने यह नहीं बोला है कि अपने माइंड को हमेशा यहां वहां भटकाना है। डाइवर्स करने का मतलब कि आप हर विषय में सोच सकें एक सब्जेक्ट को पढ़ते हुए। तो इंपॉर्टेंट बात यह होगी कि आप ये सभी डेटा अपनी बुक में, अपनी कॉपी में पुट करें। और यदि मान लीजिए आप पुट नहीं कर पा रहे हैं या फिर नोट्स बनाने में दिक्कत होती है तो आप डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम हैंडल से इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम हैंडल का नाम है ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar. आप यहां पर ज्वाइन हो सकते हैं और यहां पर ज्वाइन होकर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। और साथ में यदि मान लीजिए किस सब्जेक्ट से संबंधित कोई भी क्वेरी होती है तो आप मुझे यहां पर अपने डाउट साझा भी कर सकते हैं। जितना हो सकेगा मैं उतने आपके डाउट्स क्लियर करूंगा, जितनी मुझसे हेल्प हो सकेगी मैं उतनी हेल्प करूंगा। परंतु बस आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आपको वाकई में यदि वीडियोस पसंद आते हैं तो आप इन सभी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें और अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहां पर देकर जरूर जाएं। कारण यह है कि हमें मालूम चलना चाहिए, हमें और खासकर मुझे मालूम चलना चाहिए कि वाकई में आप, मेरी ये सीरीज आपके लिए हेल्पफुल हो रही है, वाकई में आपको अच्छा कंटेंट मिल रहा है। देखिएगा बच्चों कि कंटेंट लाने में मेहनत लगती है, है ना, यानी कि मैं आपको कैसे प्रोवाइड कराता हूं तो वो उसमें मेहनत जाती है और उसके लिए आवश्यक होता है कि मुझे मोटिवेशन मिल सके। मोटिवेशन मिलेगा जब ही मैं आपके लिए और आगे अच्छे से अच्छा कंटेंट लेकर आऊंगा। तो आवश्यक यह है कि आप बस इतना करें कि भाई इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें और साथ में यहां पर इन वीडियोस पर एंगेजमेंट ज्यादा बढ़ाएं।
जितना ज़्यादा एंगेजमेंट होगा मैं उतने ही अच्छे कंटेंट आपको प्रोवाइड कराऊंगा। मैं गारंटी देता हूं कि इंडियन ज्योग्राफी में एक भी टॉपिक नहीं छूटेगा यदि इन वीडियोस पर एंगेजमेंट आता है तो। क्लियर? चलिए प्रारंभ करते हैं। अब यहां से मैं अपनी मैपिंग स्टार्ट करता हूं। यहां से स्टार्ट होता है केरला वाला पोर्शन। अब देखिएगा, मैं थोड़ा सा इसको थिक कर लेता हूं। यहां से स्टार्ट होता है हमारा केरला वाला पोर्शन। जब आप नीचे की ओर आते हैं तो इस वाले भाग से एक लेक देखने के लिए मिलेगी। जस्ट अ सेकेंड, अच्छा मैं इसको थोड़ा सा पतला करता हूं। यह है केरला वाला क्षेत्र। जब आप यहाँ नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पर आपको एक लेक देखने के लिए मिलती है, दैट इज कॉल्ड अष्टामुदी। और अष्टामुदी से जब आप नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पर एक और लेक आपको मिलेगी, दैट इज सॉरी ये है ऊपर वाली थी वेम्बानाड और ये आती है अष्टामुदी लेक। अब जरा मेरी बात ध्यान से सुनना कि इसी को मैं एडजस्ट कर रहा हूं और यहीं पर अब सारी की सारी मैपिंग आपको देखने के लिए मिलेगी। अब एक सेकंड, इसको मैं नीचे तक कर देता हूं। अब यहां पर सारी इंपॉर्टेंट प्लेसेस और साथ में और साथ में यहीं पर सारी इंपॉर्टेंट मार्किंग मैं करते जाऊंगा। यदि आपके पास एटलस है तो 24, 25 पेज नंबर आप निकाल लीजिए और वहां पर आप मार्किंग करते जाइएगा। और यदि नहीं है तो डायरेक्टली मैंने बता दिया कि आप यहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। Geography by Abhishek Kumar Telegram channel है, यहां से आप इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर लें। अब यहां से चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले तो यह जो क्षेत्र आपको नजर आ रहा है ये क्या कहलाता है? ये एक लेक है और इस लेक को नाम दिया जाता है वेम्बानाड झील। और इसी झील के मध्य में आपको एक द्वीप देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड वेलिंगटन द्वीप। और ये जो वेलिंगटन द्वीप है, याद रखें कि यह नेवी का ऑफ यह नेवी का सदर्न बेस्ड कमांड है, अर्थात इंडियन नेवी यहां पर आपको दिखाई देगी। अब देखिएगा ये है हमारा वेलिंगटन द्वीप और इसी के बाहर, अभी मैं लिखूंगा इस बात को, पहले मैं मार्किंग कर देता हूं कि जब आप इसी के बाहर आएंगे सबसे पहले तो यह है हमारा वेलिंगटन आइलैंड, ठीक है। एक वेलिंगटन किसी देश की राजधानी भी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि यह किस देश की राजधानी है। जब आप बाहर की ओर आते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है एक अन्य क्षेत्र जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली कोची, जो कि एक पोर्ट भी है। जब आप इसी के आगे बढ़ते हैं तो याद रखें ये जो दक्षिणी वाला भाग दिख रहा है, इस दक्षिणी वाले भाग को कॉल किया जाता है बेसिकली एक लेक है ये, जिसे कॉल किया जाता है अष्टामुदी कयाल। अब कयाल क्यों? क्योंकि मैंने प्रीवियस स्लाइड में बताया था कि केरल राज्य में खारे पानी की झीलों को कयाल कहा जाता है या फिर लेगून झीलों को कयाल कहा जाता है। चलिए इसकी नेमिंग मैं कर देता हूं कि ये वाली जो लेक है बेसिकली ये हमारी वेम्बानाड कयाल, वेम्बानाड कयाल। नीचे वाली आपको देखने के लिए मिलेगी अष्टामुदी कयाल, दैट इज अष्टामुदी कयाल। और जब आप इससे ऊपर जाएंगे तो एक रिवर आपको देखने के लिए मिलती है जिसका नाम है पोन्नीनी, ये अपना मुहाना बनाती है अरब सागर में, दैट इज अष्टामुदी कयाल। ये जो वेम्बानाड कयाल है इसमें याद रखिएगा यह भारत की सबसे लंबी, संपूर्ण भारत की सबसे लंबी, सबसे बड़ी नहीं बोल रहा हूं मैं, सबसे बड़ी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि एक्चुअल में भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है। मैं बोल रहा हूं भारत की सबसे लंबी लैगून झील का उदाहरण है ये, कौन सी? यह है वेम्बानाड कयाल। तो ये सबसे लंबी झील है। इसके पश्चात यहां पर जो आपको कोची क्षेत्र देखने के लिए मिल रहा है, देखिएगा मैं इसको नोट डाउन कर देता हूं कि यह है हमारा कोची एरिया। अब ये कोची क्यों फेमस है, तो याद रखें कि यह पश्चिमी तटीय मैदान का एक प्राकृतिक बंदरगाह है। यहां पर मैं नोट डाउन करता हूं, दैट इज कोची. और कोची को माना जाता है प्राकृतिक बंदरगाह, और कालांतर में इसे ही कहा जाए, यह क्षेत्र जाना जाता था मेनली किसके लिए? मसालों के आयात के लिए। क्लियर, यह क्षेत्र मसालों के आयात के लिए जाना जाता था, अर्थात ब्रिटिशर्स के द्वारा यहां से मेनली किया जाता था मसालों का आयात और निर्यात। तो सबसे पहली बात तो कि यह एक कैसा बंदरगाह है? प्राकृतिक बंदरगाह है, अर्थात इट्स अ नेचुरल पोर्ट। और साथ में यह क्षेत्र अपने मसाला आयात और निर्यात के लिए जाना जाता था, आयात नहीं मेनली निर्यात के लिए जाना जाता था, तो मसालों से यह संबंधित है। और साथ में यह किसके द्वारा किया जाता था, तो अंग्रेजों द्वारा, हमेशा याद रखना अंग्रेजों द्वारा यह व्यापार किया जाता था। और साथ में यदि आप देखेंगे तो मैंने आपको एक बात बताई थी कि यदि आप अफ्रीका महाद्वीप को देखेंगे तो यह हमारा अफ्रीका महाद्वीप, और अफ्रीका महाद्वीप में जब आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है क्या, ये रफली मैप है, यहाँ पर आपको लाल सागर, देन ऊपर की ओर आपको यहाँ पर दिखाई देता है पर्शियन गल्फ, और इन दोनों के मध्य का स्थान कहलाता है कि यह है भारत। इन दोनों के मध्य का स्थान कहलाता है अरेबियन पेनिनसुला, यानी कि अरब का प्रायद्वीप। और जब आप यहां पर आते हैं तो यहां पर है कराची, और यहां पर आपको मध्य वाले एरिया में कहीं पर दिखाई देता है क्या, यह है कांडला बंदरगाह, जिसको विभाजन का पुत्र कहा जाता है। अब यहां से साइबेरिया से तेल मंगाने के लिए हमने क्या बसाया था, ये कांडला पोर्ट, यानी कि ये कांद्रा बंद, कांडला बंदरगाह का निर्माण किया था। सेम थिंग कि यहां से जब अंग्रेज व्यापार करते थे और स्वेज नहर का निर्माण हो गया था तो सबसे सुगम स्थान, अब मेनली मसाले उगते कहां हैं, तो आप पाएंगे दक्षिण भारत में, इस एरिया में ज्यादा मसाले उगते हैं। उसमें भी यहां पर जो कार्डमम पहाड़ियां हैं, जिनको हम इलायची पहाड़ी, इलामलय पहाड़ी के नाम से जानते हैं, यह यह क्षेत्र मेनली मसाला उत्पादन के लिए जाना जाता है। अब यहां से हम कैसे मसालों का आयात और निर्यात संपूर्ण विश्व में कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट माना जाता था यह है कोची बंदरगाह, और साथ में यह नेचुरल पोर्ट भी था। तो याद रखें कि इसी पोर्ट को, इसी बंदरगाह को कॉल किया जाता था अरब सागर की रानी, क्वीन ऑफ अरेबियन सी, तो ये सी को कहा जाता है अरब सागर की रानी। अब है कि नहीं उससे हमें मतलब नहीं होना चाहिए, परंतु याद रखें कालांतर में इसे अवश्य कॉल किया जाता था अरब सागर की रानी, क्योंकि यहां से बहुत अधिक व्यापार, अधिक नहीं बहुत अधिक व्यापार किया जाता था। दैट इज वाई इसको अरब सागर की रानी कहा जाता था। और शायद आपने सुना भी होगा कि कई समुद्र यात्रियों ने भारत तक पहुंचने के लिए कई प्रकार के समुद्री मार्गों को खोजा, जिसमें से केप ऑफ गुड होप एक समुद्री मार्ग है, है ना। और यहां पर और भी कई समुद्री मार्ग, बेसिकली जब मैं आपको जल संधियों वाला चैप्टर कराऊंगा तो मैं वहां पर आपको बताऊंगा कि कितने समुद्री मार्गों की खोज भारत के कंटेक्स्ट में हुई, अर्थात निकले थे भारत की खोज में और भारत तक पहुंचने का एक नया मार्ग उन्होंने ढूंढ लिया था। क्लियर? तो यहां पर यदि आप आए तो इंडिया का कंटेक्स्ट बहुत अधिक निकल के आता है। तो यह है हमारी वेम्बनाड कयाल, जो कि सबसे लंबी लैगून झील का उदाहरण है। सेकंड आता है यहां पर, इसी के बाहर जब आप आते हैं तो कोची एरिया, और यह कोची एरिया मेनली जाना जाता है किसके लिए? प्राकृतिक बंदरगाह, मसाला निर्यात जो कि अंग्रेजों के द्वारा किया जाता था, अरब सागर की रानी। और साथ में यहीं पर आपको एक आइलैंड देखने के लिए मिलेगा जिसको southern naval command of Indian navy के नाम से जाना जाता है, अर्थात मेनली इसके लिए यह प्रसिद्ध है। जब आप अष्टामुदी कयाल के नीचे आते हैं तो आपको यहीं पर एक और एरिया देखने के लिए मिलेगा, दैट इज इसे कॉल किया जाता है कोट्टायम, है ना, कुट्टनाड नहीं, यहां पर कंफ्यूज नहीं होना, यह कुट्टनाड था, यह क्या था? कुट्टनाड। अब मैं यहां पर बात कर रहा हूं कोट्टायम की, और यदि हम बात करें इस कोट्टायम की, यहां पर मैं के ओ से इसको प्रदर्शित कर देता हूं ताकि आप लोग इसमें कंफ्यूज ना हो, के ओ, और यहां पर मैं लिख भी देता हूं कि दैट इज कोट्टायम. कोट्टायम की यदि हम बात करें तो यहां पर कोट्टायम से कुड्डनाड, अब कोट्टायम से कोल्लाम, कोल्लाम यहां पर आएगा अष्टामुदी कयाल के पास, उसको मैं अभी शो करता हूं। यहां पर एक नेशनल वाटर वे बनाया जा रहा है। अब उससे पहले आप ये समझें कि एक्चुअल में एक्चुअल में यहां पर जलमार्ग बनाने की आवश्यकता किसी भी देश को पड़ती क्यों है, है ना। देखिएगा, आपने ओशनोग्राफी में यह पढ़ा होगा, और यदि नहीं पढ़ा है तो आप मेरी बात सुनिएगा कि यहां पर जो समुद्र होते हैं उन समुद्रों में प्राकृतिक जलधाराएं या फिर प्राकृतिक लहरें चलती रहती है, जो करती क्या है तो बेसिकली इनके द्वारा आप एक स्थान से दूसरे स्थान इजीली जा सकते हैं। यहां पर होता यह है कि यदि मान लीजिए आप रोडवेज में चल रहे हैं, अर्थात यदि आप सड़क मार्ग का प्रयोग कर रहे हैं, तो सड़क मार्ग पर चलने के लिए आपको आवश्यक होगा जीवाश्म ईंधन, अर्थात फॉसिल फ्यूल की आवश्यकता होगी। और जीवाश्म ईंधन को खरीदने के लिए, यानी कि ऐसा तो नहीं है ना कि घर में बन रहा है, इसको लेने के लिए आपको आवश्यक हो गई करेंसी, क्लियर, यानी कि कुल मिलाकर आपका खर्चा आएगा। क्लियर, यदि आप मान लीजिए वायु मार्ग का प्रयोग करते हैं तो भी आपको जीवाश्म ईंधन की आवश्यकता होगी और इसके लिए भी आवश्यक होगी हमारी क्या, करेंसी, खर्च आएगा। परंतु यदि आप जलमार्ग का प्रयोग करते हैं तो याद रखें कि जलमार्ग की एक नेचुरल धारा होती है, है ना। जैसे कि यदि मान लीजिए आपको वाराणसी से कोलकाता जाना है, विथ जलमार्ग, तो आपको कुछ नहीं करना है, गंगा नदी में अपनी शिप उतारनी है और जिस ओर यह गंगा नदी का प्रवाह है आप उस ओर चले जाएंगे। अब क्वेश्चन उठता है कि वापस कैसे आएंगे, है ना, वापस आने में तो लगेगा। तो भाई इसका डाउट बाद में हम क्लियर करेंगे, परंतु यहां पर याद रखें कि जलमार्ग, क्योंकि ये वीडियो ज्यादा लंबा ना हो जाए, ज्यादा लेंदी ना हो जाए और हम कहीं और ना निकल जाएं, that is why इसका आंसर हम बाद में देंगे जब मैं आपको जलमार्ग पढ़ाऊंगा कि भाई भारत में कितने जलमार्ग हैं और जलमार्गों की स्थापना बेसिकली क्यों की गई है, तो इस वाले चैप्टर में ये डाउट क्लियर हो जाएगा। आएगा ये वाला चैप्टर भी यदि आप इन वीडियोस को सपोर्ट करते हैं तो, यानी कि अब यदि इन पर रिस्पॉन्स मिलता है मुझे तो फिर मैं आगे और इस सीरीज को कंटिन्यू करूंगा। अभी जो रिस्पांस मुझे कम मिल रहा है तो मुझे लग नहीं रहा है कि एक्चुअल में स्टूडेंट को ये सीरीज पसंद भी आ रही है। Is that clear? चलिए अब यदि हम यहां पर आते हैं तो जलमार्ग के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, एक तो समय की भी बचत हो सकती है और समय के साथ आप याद रखें यहां पर ईंधन की भी बचत हो सकती है, अर्थात यहां पर हम अपना खर्च भी बता, बचा सकते हैं। तो बेसिकली भारत में भी इन जलमार्गों की जलमार्गों का निर्माण किया जाता है। क्लियर? और यहां पर आपको कोट्टायम क्षेत्र में एक जलमार्ग देखने के लिए मिलेगा और ये कहां तक मिलता है आपको, तो कोट्टायम से जब आप नीचे आते हैं तो यह है कोल्लाम वाला क्षेत्र, that is Kollam. अब मैं इसको लिखा हुआ हूं के एल, है ना, अब आप समझ जाना, देखना के के ज्यादा हो रहे हैं, that is why मैंने इसको डायरेक्टली कोल्लाम लिख दिया हूं। और इस कोट्टायम से कोल्लाम तक वाले एरिया में एक जलमार्ग का निर्माण किया जा रहा है, that is, इसका नाम क्या है, तो इसका नाम याद रखें आप नेशनल वाटरवे 3। ये हमारा कोट्टायम से कोल्लाम और इसे कहा जाता है नेशनल वाटरवे 3, अर्थात राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 3। अब आप मुझे बताएं कि राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 1 कहां है और राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 2 कहां पर है। क्लियर? ये तो है हमारी थर्ड, यानी कि national waterway N H, N H नहीं, नेशनल हाईवे नहीं है, N W national waterway number 3 आपको इस एरिया में देखने के लिए मिलेगा। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना, कहां से कहां तक, तो कोट्टायम से कोल्लाम तक, अर्थात वेम्बानाड लेक के पास से ये प्रारंभ होता है और जाता कहां तक है, तो ये बेसिकली पहुंचता है हमारा अष्टामुदी कयाल तक, और ये है हमारी Ashtamudi Kayal. Clear? Is that clear? यहां पर अब आप एक और बात याद रखें कि जब आप कर्नाटका के, सॉरी, जब आप केरला के मैप को देखते हैं तो केरला के ही मैप में आपको कुछ और इंपॉर्टेंट प्लेसेस देखने के लिए मिलेंगी। अभी ये कौन सी है इंपॉर्टेंट प्लेस, तो जस्ट अ सेकंड मैं इसको सेट कर देता हूं ताकि ये पूरा का पूरा वीडियो आपको दिखे, यानी कि पूरा का पूरा मैप दिखे। अब मैं ऐसा मानकर चल रहा हूं कि आपको दिख रहा होगा, और यदि नहीं दिख रहा है तो पीडीएफ के फॉर्म में ये तो मिल ही जाएगा, है ना, I think दिख पा रहा है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, है ना। जब आप इसके भी नीचे आते हैं तो फिर आपको कोल्लाम से नीचे एक अन्य एरिया भी अकर होता हुआ देखने के लिए मिलता है, that is यहां पर तिरुअनंतपुरम। ये क्या है, इसकी भी मैं नेमिंग करता हूं, दैट इज, इसको मैंने टी से दर्शाया, और याद रखें कि इसको कॉल किया जाता है बेसिकली तिरुवनंतपुरम, जो कि कैपिटल भी आती है किसकी, केरला राज्य की, ये कैपिटल है ऑल्सो, आई थिंक आपको पता होगा, है ना। जब आप इसी के ऊपर बढ़ते हैं तो याद रखिएगा कि जस्ट ऊपर वाले क्षेत्र में, यानी कि यहां कहीं पर आपको एक रिवर प्रवाहित होती हुई देखने के लिए मिलती है, और कौन सी है ये रिवर, तो इसे कॉल किया जाता है Ponnani, that is Ponnani river. और क्या फैक्ट है इस पोन्निनी रिवर के बारे में, तो कुछ ज्यादा नहीं है, खास रिवर नहीं है, परंतु याद रखिएगा कि ये जहां पर मुहाना बनाती है उस क्षेत्र में आपको एक एरिया देखने के लिए मिलेगा, that is also called Ponnani, है ना। अर्थात पोन्निनी नदी किस एरिया में अपना जल विसर्जित करती है, तो आपको याद रखना है कि ये बंगाल की खाड़ी सागर में अपना जल गिराती है, और किसके निकट गिराती है, तो ये पोन्निनी के निकट अपना जल बंगाल की खाड़ी सागर में विसर्जित करती है। और सबसे ऊपर आपको नजर आएगा, सबसे ऊपर वाले क्षेत्र में यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा, जस्ट अ सेकेंड, यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है एक और क्षेत्र जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली कुन्नूर। अब आप मुझे बताएं कि ये कुन्नूर क्यों फेमस है, क्लियर, वाई ये कुन्नूर क्यों फेमस है, तो यहां पर यह है कुन्नूर, यह है पोन्निनी रिवर, इसको मैं नोट डाउन कर देता हूं, दैट इज पोन्निनी, क्लियर। अब यदि यहां पर आप देखेंगे पोन्निनी, यह है पोन्निनी वाला एरिया, यह है पोन्निनी नदी, है ना, याद रखिएगा बच्चों, यह है पोन्निनी नदी और यह है पोन्निनी प्लेस, ये दोनों ही प्लेसेस हैं। फिर यहीं पर आपको कोचीगुड़ी और साथ में इसी एरिया में आपको पुडुचेरी का एक जिला देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड माहे, है ना। मैंने आपको बताया था कि पुडुचेरी के कुछ जिले हैं जो कि अलग अलग राज्यों में स्थित हैं, कुन्नूर, है ना, अलग अलग राज्यों में स्थित हैं, यानी कि तीन चार जिले तीन अलग अलग राज्यों में स्थित देखने के लिए मिलेंगे। और यदि ऐसा कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि सर मुझे ये डाउट था, है ना, बट वो डाउट होना चाहिए, तो उसको मैं नेक्स्ट आने वाले वीडियो में अवश्य क्लियर करने का प्रयास करूंगा। इज दैट क्लियर? तो यहां पर ये पोन्निनी नदी। अब यहां पर जब हम कोरोमंडल तट पर रहे थे तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि एक रिवर है जो कि वर्षवाहिनी नदी का उदाहरण है। ये रिवर कौन सी है आप मुझे बताएं, है ना, कि भारत में एक ऐसी या फिर प्रायद्वीपीय भारत की एक ऐसी नदी जो कि वास्तविकता में वर्षवाहिनी नदी का उदाहरण है, है ना, बल्कि पेनिनसुलर इंडिया में सभी नदियां वर्षवाहिनी नदी का उदाहरण नहीं मानी जाती हैं, है ना। आप मुझे बताइएगा कि ये कौन सी है, ये कौन सी है आप मुझे बताइएगा। और यहां पर मैं इसको भी नोट डाउन कर देता हूं कि भाई ये है हमारा पुडुचेरी का, पुडुचेरी का एक जिला, that is called Mahe. That clear? और यहां पर यह पूरा का पूरा अध्याय अर्थात ये पूरा का पूरा चैप्टर हमारा लगभग समाप्त होता है। चैप्टर तो नहीं, ये कर्नाटका वाला जो मैदान है ये पूरा का पूरा समाप्त होता है। अब मैं एक बार इसको एडजस्ट कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो सके। तो ये था हमारा केरला कोस्ट। अब नेक्स्ट पर आते हैं हम, यानी कि यहां पर हमने केरला कोस्ट के बारे में पूरा का पूरा डिस्कशन किया, मालाबार कोस्ट के बारे में हमने पूरा डिस्कशन किया। अब जो नेक्स्ट स्लाइड हमारी रहेगी ये रहेगी कर्नाटका के कन्नड़ तट पर। कर्नाटक में एक तट है जिसे बेसिकली कॉल किया जाता है कन्नड़ तट। अब याद रखें कि इस कन्नड़ तट की क्या विशेषता है, कर्नाटक का कन्नड़ तट, इसकी बेसिकली विशेषता यह है कि बेटा ये एक्चुअल में जलमग्न तट का उदाहरण है। ठीक है, जलमग्न तट क्या होता है और इस ये कैसे जलमग्न तट बना, इसके लिए मैंने आपको पूरा का पूरा वीडियो डेडिकेटेड बना रखा है, उसको जाएं उसको देखें ताकि आपको बेटर तरीके से अंडरस्टैंड हो सके। अब सबसे पहले इसका हम मैप ड्रॉ कर लेते हैं कि एक्चुअल में भाई इसका मैप किस प्रकार से बनेगा और यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेसेस कौन कौन सी हैं। जैसे कि यहीं पर आपको एक इंपॉर्टेंट प्लेस देखने के लिए मिलेगी, दैट इज कॉल्ड डंडेली। ठीक है, उससे पहले कुछ फैक्चुअल डेटा के बारे में आप यहां पर नोट डाउन कर लिए। देखिएगा कि यह जलमग्न तट का उदाहरण है। पहली बात तो जलमग्न तट है, किस क्रिया के द्वारा बना, तो निजमनकारी क्रिया के द्वारा यह बना। मुख्यतः कहां आता है, कर्नाटक में। और मुख्यतः ये आपको इसलिए याद रखना है क्योंकि यहां पर जब हम कोंकण पढ़ेंगे तो ये दो राज्यों में आएगा। जैसे पुलिकट लेक के बारे में मैंने बताया था कि 92% एरिया आंध्र प्रदेश में और 8% एरिया आपको तमिलनाडु वाले एरिया में देखने के लिए मिलता है। दैट इज वाई ये सभी बातें आपको याद रखनी होती हैं। जब आप नीचे आते हैं तो याद रखना कि इसकी जो मेन रिवर है, अर्थात इसकी जो मुख्य नदी कहलाएगी, दैट इज कॉल्ड शरावती नदी। इसकी मुख्य नदी या फिर इसकी मेन रिवर कहलाती है शरावती नदी। और इसी शरावती नदी पर एक जलप्रपात आपको देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड जोग जलप्रपात, है ना, जो कि एक टाइम पर भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात हुआ करता था। अब इसका नया नाम क्या है बताएं मुझे, नया नाम कमेंट सेक्शन में। चलिए मैं ही बता देता हूं क्योंकि क्वेश्चन मैंने बहुत ज्यादा दे दिए हैं। तो यहां पर महात्मा गांधी जोग जलप्रपात इसका नया नाम है, महात्मा गांधी जोग जलप्रपात। Is that clear? चलिए यदि इतना क्लियर है तो अब हम जानना शुरू करते हैं इस पूरे कर्नाटक तट के बारे में। इससे भी पूर्व आप एक और बात याद रखें कि इसका जो सबसे प्रमुख बंदरगाह माना जाता है, इसका जो सबसे मेन पोर्ट माना जाता है, that is called Mangalore port या फिर मैंगलोर बंदरगाह। और ये मैंगलोर बंदरगाह मेनली क्यों फेमस है, क्यों फेमस है तो याद रखें कि ये आयरन ओर का निर्यात करता है या फिर आयरन ओर के लिए यह जाना जाता है। और यह आयरन ओर का आयात और निर्यात, आयात तो नहीं, बेसिकली निर्यात किसके साथ करता है, तो जापान के साथ। ये कर्नाटक में उत्पादित होने वाले या फिर निकाले जाने वाले आयरन ओर का निर्यात करता है जापान के साथ। Is that clear? चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब इसके बारे में मैं ज्यादा इसलिए नहीं बता रहा हूं, कारण यह है कि प्रीवियस वीडियोस में हमने पूरा का पूरा ये डिस्कशन किया था जब हम कर्नाटक के मैदान और साथ में मालनाड क्षेत्र का अध्ययन कर रहे थे, तो यहां पर उसकी पूरी की पूरी डिटेलिंग मैंने कर दी थी। दैट इज वाई ये आपके लिए अब काफी ईजी हो जाएगा, I think. Is that clear? चलिए आगे आते हैं, इसको मैं कवर अप कर देता हूं और फिर इसी से आगे बढ़ना चालू करते हैं कि भाई यहां पर आपको एक्चुअल में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट प्लेसेस देखने के लिए मिलेंगी। चलिए बच्चों, यदि यहां पर कर्नाटक का मैप हम ड्रॉ करना चाहें तो ये ज्यादा वृहद आकार का तो नहीं होगा, एक रफली मैप मैं कुछ इस प्रकार से इसको ड्रॉ कर सकता हूं, एक रफली मैप है ये। क्लियर? कारण यह है कि कर्नाटका का कोस्ट बहुत ही छोटा है, यहां से ये बड़ा है, यहां से ये छोटा है, तो दैट इज वाई ये एक प्रकार से समझने के लिए काफी है हमारे लिए कि भाई कर्नाटका का कोस्ट है कैसा। देखना, जब आप सबसे ऊपर देखेंगे तो इस एरिया में आपको एक क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड डंडेली। ये कौन सा क्षेत्र है? इसे कॉल किया जाता है डंडेली। यहां पर मैं लिख देता हूं डी, डंडेली नेशनल पार्क। ये मेनली एक नेशनल पार्क है, है ना। यह बात इसलिए याद रखनी है क्योंकि जब आप इसी के नीचे उतरेंगे तो यहां पर आपको एक और एरिया देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड शरावती. यह है हमारा शरावती वाला क्षेत्र, शरावती। और ये शरावती क्या है? तो ये एक प्रकार का वन्य जीव अभ्यारण्य है, दैट इज यह है शरावती वन्य जीव अभ्यारण्य। बस आपको इनका ऑर्डर याद रखना है। कारण यह है कि UPSC कई बार आपसे ये ऑर्डर पूछ लेता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कि भाई इसमें क्या ऊपर है ज्यादा और क्या नीचे है। क्लियर है भाई? तो यहां पर शरावती वन्यजीव अभ्यारण्य। जब आप इससे भी नीचे उतरेंगे तो देखना तटीय क्षेत्र में, है ना, तटीय भाग में आपको एक और एरिया यहां पर आकर होगा, दैट इज कॉल्ड उडुपी. इसको मैं यू से प्रदर्शित कर देता हूं। और ये उडुपी के बारे में शायद आप जानते हो कि ये एक प्रकार की सभ्यता है और साथ में आज वर्तमान में यह एक फूड चेन भी बन चुकी है, दैट इज यह है उडुपी वाला क्षेत्र। ये जाना जाता है मेनली अपनी फूड चेन के लिए। यह है हमारा उडुपी। जब इससे भी नीचे आते हैं तो यहां पर आपको नजर आएगा क्या, दैट इज कुद्रेमुख। और शायद आपको पता हो कि यह कुद्रेमुख किस लिए जाना जाता है, तो यह मेनली जाना जाता है अपने आयरन ओर के भंडार के लिए। अब आप क्वेश्चन की डेप्थ समझ पा रहे होंगे कि इससे मेनली प्री में आपके क्वेश्चन आने की संभावना है, तो ये प्री के अकॉर्डिंगली ऐसा है। क्लियर? ये है हमारा कुद्रेमुख क्षेत्र जो कि मेनली जाना जाता है अपने आयरन ओर के उत्पादन के लिए, अर्थात लॉयस के उत्पादन में ये अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। जब आप इससे भी नीचे आएंगे तो इस एरिया में अब आपको देखने के लिए मिलेगा क्या, दैट इज मैंगलोर बंदरगाह। यह है हमारा, इसको मैं दर्शाता हूं किससे, एम से। हाँ, एक और बात कि जब आप मैंगलोर को देखेंगे और बेंगलोर को देखेंगे तो अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर या फिर ज्यादा उत्तर की ओर किसको पाते हैं आप, बेंगलोर को। अब मैंने मैप पहले ही बता दिया था कि यह रफली मैप है, है ना, कर्नाटका का आपको पूरा मैप बनाने की आवश्यकता नहीं है। यह है मैंगलोर और यह है बेंगलोर। अब यदि आप इन दोनों को एक लाइन के द्वारा मिला देते हैं तो आप पा पाएंगे कि अधिक उत्तर में कौन सा है। बिल्कुल माइनर यानी कि बिल्कुल बारीक तरीके से आपको देखना होगा। आप एक स्केल ले लो और स्केल के थ्रू आप देख लेना, तो अधिक उत्तर की ओर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, बेंगलोर। यह है हमारा बेंगलोर वाला एरिया, दैट इज बेंगलोर, और यह हमारा मैंगलोर वाला क्षेत्र, दैट इज मैंगलोर.
अब मैंगलोर बंदरगाह के बारे में मैंने यहां पर बता दिया। Is that clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। जब आप इसी से थोड़ा पीछे की ओर अर्थात तटीय मैदान से थोड़ा इस साइड और बढ़ते हैं, कहां पर? पूर्व की ओर। तो पूर्व की ओर आपको एक और इंपॉर्टेंट प्लेस देखने के लिए मिलेगी, that is Chikmagalur. अब आप मुझे बताएंगे कि ये चिकमंगलूर एक्चुअल में फेमस क्यों है। यहां पर आपको एक्चुअल में देखने के लिए मिलेगा चिकमंगलूर वाला क्षेत्र। चलिए मैं ही बता देता हूं भाई, है ना, ज्यादा क्वेश्चन नहीं देता आपको। यहां पर है चिकमंगलूर, इसको मैंने सी से डिकोड किया। और ये चिकमंगलूर क्यों फेमस है, तो यहां पर ये बेसिकली अपने कॉफी के उत्पादन के लिए जाना जाता है, यह चिकमंगलूर वाला क्षेत्र। Is that clear? और यदि इतना क्लियर है तो हम आगे भी बढ़ सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले हमने मालाबार कोस्ट के बारे में डिस्कशन किया, देन उसके बाद हम कन्नड़ कोस्ट पर आए, है ना, कन्नड़ कोस्ट जो कि मेनली कर्नाटका राज्य में है, और यहां पर उस पर स्थित मेन मेन प्लेसेस के बारे में हमने डिस्कशन किया। सबसे ऊपर है दंदेली जो कि नेशनल पार्क है, शरावती वन्यजीव अभ्यारण्य, उडुपी, फिर आता है चिकमंगलूर और आता है कुद्रेमुख, फिर आता है क्या बेंगलोर और फिर आता है मैंगलोर। इनका नॉर्थ टू साउथ ऑर्डर आपको ऐसे ही याद रखना है। अब शरावती नदी इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे लिए क्योंकि एक्चुअल में ये पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली सबसे मेन रिवर है। ये कहां पर बहती है? वेस्टर्न डायरेक्शन की ओर प्रवाहित होने वाली सबसे इंपॉर्टेंट रिवर मानी जाती है। और इंपॉर्टेंट क्यों है, है ना, इंपॉर्टेंट रिवर है। और इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि पेनिनसुलर इंडिया की बाकी सभी नदियां एक्चुअल में अपना जल विसर्जित करती हैं कहां पर? बंगाल की खाड़ी सागर की ओर। परंतु कुछ रिवर्स हैं जैसे कि गोवा की आ जाती है मांडवी और ज्वारी नदियां, शरावती नदियां, पोन्निनी नदियां, पेरियार नदियां, तो ये सभी एक्चुअल में पेरियार नहीं है ना, ये सभी नदियां कहां गिराती हैं अपना जल? वेस्ट की ओर, अर्थात दैट इज अरेबियन सी, अर्थात अरब सागर में अपना जल विसर्जित करती हैं। दैट इज अरब सागर में अपना जल ये विसर्जित करेंगी। एक और इंपॉर्टेंट बात यह हो जाती है कि भाई यहां पर जो भी नदियां अरब सागर में अपना जल विसर्जित करेंगी ये बनाएंगी क्या एक्चुअल में? ये बनाएंगी एस्चुरी डेल्टा। अब एस्चुरी भी एक प्रकार का डेल्टा है, ये कैसे है तो याद रखना फिजिकल ज्योग्राफी जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर आप डेल्टा के प्रकार पढ़ते हैं कि एक्चुअल में ये डेल्टा कितने प्रकार का होता है, उनमें से एक आता है estuary delta. Is that clear? और यदि इतना क्लियर है तो हम अपना थर्ड टॉपिक स्टार्ट करते हैं, दैट इज ये आता है महाराष्ट्र का तट, या फिर इसे ही डायरेक्टली हम कॉल कर लेते हैं कोंकण तट। अब ये कोंकण तट बस आपको नेम से याद रखना है और साथ में इसके बारे में दो तीन फैक्चुअल डेटा हैं जो कि आपको माइंड में सेटल डाउन करना है। सबसे पहले तो यह कोंकण तट जलमग्न तट का उदाहरण है, पहली बात तो यही हो जाएगी, रिपीटेशन में आप रिपीट कर लीजिए इसको। सेकंड बात कि इसका विस्तार एक्चुअल में आपको कहां से कहां तक देखने के लिए मिलेगा, तो विस्तार के लिए याद रखें कि महाराष्ट्र एंड गोवा में, महाराष्ट्र एंड गोवा में यह आपको विस्तृत देखने के लिए मिलेगा। और यहीं पर आपको दो रिवर गोवा में विस्तृत है। गोवा में आपको इस यहीं पर दो रिवर्स भी देखने के लिए मिलेंगी। That is कौन सी हो जाती हैं ये, एक होती है, अर्थात यहां पर मैं गोवा के रिवर्स की बात कर रहा हूं, गोवा में एक हो जाती है ज्वारी नदी, एक है हमारी ज्वारी, और एक आती है हमारी कौन सी, मांडवी नदी। तो ज्वारी और मांडवी नदियां इस क्षेत्र में प्रवाहित होती हैं। अब एक लास्ट क्वेश्चन आपके लिए, फिर मैं इसके बाद नहीं दूंगा, कि भाई गोवा की राजधानी पणजी किस नदी के तट पर आपको स्थित दिखाई देती है, जरा यह मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। क्लियर, फैक्चुअल डेटा है, आप एक मिनट में इसको खोज सकते हैं, एटलस के थ्रू भी आपको मिल जाएगा, और यदि ना मिल पाए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ये सभी डाउट क्लियर करूंगा। परंतु आप कमेंट करके जाइएगा कि नहीं सर, आप मुझे नेक्स्ट वीडियो में ये, ये डाउट क्लियर करिए, तो मैं वीडियो शुरू होने से पहले ही वे सभी डाउट आपके समक्ष क्लियर करूंगा। Is that clear? और यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो मैं आपको फिर से बताता हूं कि आप इसकी पीडीएफ को geography by Abhishek Kumar Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, और यदि पसंद आ रहा हो तो आप इन वीडियोस को लाइक कर सकते हैं, पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे सकते हैं, और साथ में इन वीडियोस को शेयर भी कर सकते हैं ताकि मुझे पता चले कि यह सीरीज आपके लिए वाकई में वास्तविकता में यूजफुल हो रही है। Is that clear? तो चलिए यहां से अब आप यहां याद रखिएगा कि हम बात जो कर रहे हैं कोंकण तट के बारे में, इस कोंकण तट के लिए ये जो मांडवी नदी है, एक्चुअल में ये जो मांडवी नदी है गोवा की, ये मैंने इसलिए यहां पर नोट डाउन की है ताकि आप यह पता लगा सकें, यह जान सके कि इस मांडवी नदी पर एक जलप्रपात आपको देखने के लिए मिलेगा, एक वाटरफॉल देखने के लिए मिलेगा। इसे कहा जाता है दुग्ध सागर, इसको नाम दिया जाता है दुग्ध सागर वाटरफॉल। क्लियर? ये कहां पर है? गोवा में मांडवी नदी पर यह देखने के लिए मिलता है दुग्ध सागर वाटरफॉल या फिर दुग्ध सागर जलप्रपात। सेकेंड बात कि इसी तटीय क्षेत्र में आपको एक स्थान मिलता है जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली जल्दापारा। जल्दापारा नामक एक स्थान देखने के लिए मिलेगा, और ये जल्दापारा अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट हेतु जाना जाता है। जल्दापारा ये मेनली जाना जाता है अपने न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए। लिख देता हूं यहां पर, नोट डाउन कर देता हूं, न्यूक्लियर पावर प्लांट हेतु यह क्षेत्र मेनली जाना जाता है। अब यहीं पर आपको दो और प्लेसेस देखने के लिए मिलेंगे, अर्थात अब इनका मैप तो मैं नहीं बना रहा हूं क्योंकि ये मैप उतना कारगर तो नहीं है, यानी कि बहुत कम डेटा है इसमें। तो यहां पर एक क्षेत्र है जिसका नाम है मुंबई, और मुंबई के अलावा एक और क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा बांद्रा, है ना। मुंबई के अलावा एक और क्षेत्र आपको यहां पर नजर आता है, that is Bandra. ये दोनों ही क्षेत्र हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जिनमें से मुंबई की स्थिति आपको द्वीपीय मिलती है, अर्थात मुंबई पहले रहा, रहा होगा कैसा भाग, भारत की मुख्य भूमि का भाग, परंतु आज वर्तमान में यदि आप देखें तो मुंबई की स्थिति द्वीपीय है, अर्थात ये भारत की मुख्य भूमि से कुछ दूर दिखाई देता है। तो मुंबई की स्थिति वास्तविकता में द्वीपीय है और द्वीपीय होने का कारण शायद हम कह सकते हैं कि इसका निजमनकारी बल हो सकता है। अब ये किस द्वीप पर स्थित है, तो याद रखें कि ये वास्तविकता में स्थित है सालसी द्वीप पर। और ये सालसी द्वीप किसका भाग था, ये स्थित है सालसी द्वीप पर। और ये सालसी द्वीप किसका भाग था, तो ये वास्तविकता में एलिफेंटा द्वीप समूह का भाग माना जाता है। परंतु आज वर्तमान में यदि आप एलिफेंटा द्वीप समूह की बात करें तो इस एलिफेंटा ग्रुप ऑफ आइलैंड या फिर एलिफेंटा द्वीप समूह के आधे से अधिक द्वीप जलमग्न हो चुके हैं। अर्थात वास्तविकता में यह है सात द्वीपों का समूह था, परंतु अब इसके आधे से अधिक जलमग्न, आधे से अधिक द्वीप जलमग्न हो गए हैं। अब जो बचे हैं दो द्वीप, इनमें से एक है सालसी, जिस पर बेसिकली स्थित दिखाई देता है क्या हमारा यह क्षेत्र, अर्थात दैट इज इसे कॉल किया जाता है, इसे नाम दिया जाता है बेसिकली क्या, सालसी द्वीप। Is that clear? और यहां पर हमारा पूरा टॉपिक समाप्त होता है, अर्थात भारत के तटीय मैदान यहां पर हमारे पूरे इन डिटेलिंग फॉर्म में समाप्त हुए। और मैं आशा करता हूं कि इनसे आपको थोड़ा बहुत ही सही परंतु नॉलेज मिला होगा और नॉलेज गेन जरूर हुआ होगा। बस इतना करिएगा कि ये जो भी मैंने पढ़ाया है इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा और इनकी मार्किंग आवश्यक रूप से आप एटलस में कर लें, है ना। और यदि एटलस में मार्किंग नहीं कर पा रहे हैं तो करना क्या है मैंने आपको बता ही दिया है। चलिए भाई, अब ये पीडीएफ आपके लिए मैं यहां पर रेडी भी कर देता हूं। यहां पर ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको अब मिल जाएगी। यहां से हमने स्टार्ट किया था इस स्लाइड से। हाँ, एक और बात कि यदि आप एकेबी लाइव कोड का यूज करके मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ये बैचेस शाम को छह बजे मेरी ज्योग्राफी की क्लास लगती है, छह से नौ, तीन से साढ़े तीन घंटे की क्लास रहती है, जिसमें अच्छे से हम एक एक टॉपिक को अध्ययन कर रहे हैं। क्लियर? अभी क्लास स्टार्ट ही हुई है तो अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं विथ एकेबी लाइव कोड। चलिए, अब आपका सपोर्ट मुझे चाहिए है, अपना सपोर्ट बनाए रखें और इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें और इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.